हेलो फ्रेंट्स महीं अनपुर्णा और आपका स्वागत है मेरे किचन में आज मैं बनाने वाली हूँ पालक बड़े जो बहुती टेस्टी है और बहुती हेल्दी है जिसे हम दाल के साथ बनाएंगे और वो भी बहुती जल्दी बहुत आसान तरीके से तो आएए देखते हैं इसके लिए हमें किन-किन चीजों की आवशकते है मेनीलिया चना दल एक कटोरी उड़त डल आदा कटोरी मूंग दल आधा कटोरी सबसे पहले और हिंग, सबसे पहले मैं चना दाल और उड़त दाल और मोंग दाल की दो के अच्छे से इसे मैं एक घंटे के लिए बीगने रख दूँगी, एक घंटे के लिए रख दूँगी, देन आफटर मैं इसको ग्राइंड करूँगी, इसे हमें बहुत ज़्यादा नह अधरक को काटके, इसके बाद मैस में डाल रही हूँ हरी मुर्च तीन, हरी मुर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाले हूँ एक स्पुन जीरा, दाल के मैसे ग्राइंड कर रही हूँ, मैंने ग्राइंड कर लिया है, थोड़ा दरा एक दम चिकना नहीं किया है, अब देख सकते हैं, यह थोड़ा सा गाड़ा है, पतला नहीं है बैटर, क्योंकि मैंने पानी बहुत कम इस्तेमाल किया है, मैंने दाल को निकाल लिया है, बावल में, अब उसमें मैं डाल रही हूँ चिली फ्लेक्स, आप चाहो तो लाल मिर्च को कूटके भी डाल सकते है, यह skip भी कर सकते हैं, फिर उसके बाद मैंने अजवयन को क्रश करके डाला है, फिर धनिया पती, सोरी करिया पती, करिया पती के बाद अब मैं इसमें डाल रही हूँ धनिया पती, डाल के अब मैं इसको अच्छे से मिक्स करने से पहले मैं डाली हूँ दो पिंच हिंग, अब मैं ये नाय को बारिक काटिये यापश क्लिक दालक और 500 चू शाखका है पालक लिए वेजिटेबल भी एड़ कर सकते हो जैसे गाजर बंदा को भी बहुत टेस्टी लगेगा और वेजिटेबल जितना जादा यूज़ करेंगे उतना अच्छा है तेल गरम हो गया अब मैं बना रहे हूं वड़े मैंने वड़े बनाने के लिए सबसे पहले हाथ को अच्छे से ग wnieं को फ्राइन की अच्छा हैं अधर व Gam la好了 का जञाए डिए उपर नीचे यहरैगा UKल करेंगे। तो तेल बहुत ज़ादा सोख लेंगे, इसी तरह मीडियम हाई फ्लेम पे उपर नीचे पलटते वे हम इनको फ्राइ करेंगे, बस वड़े बनके रेडी है, मैंन को निकाल रहे हूँ और मैंने सर्व कर रहे हूँ मुमफलनी की चटनी के साथ, आप इसे सॉस के साथ भी सर्व कर साथ आपको